मिस्टर चल्डा जो बिल पढ़ने के बाद मेरे जहन में आए और वो इसलिए आए क्यूंकि इस बिल के माध्यम से ये सरकार चुनाव आयोग को पूरी तरीके से अपने नियंतरण में लेना चाहती है यानि कि चुनाव आयोग पे पूर्ण कबजा चाहती है में चुनाव आयोग के तीन सदस्य होते हैं एक मुख्य चुनाव आयोग यानि की चीफ इलेक्शन कमिशनर और दो अतिरिक्ट इलेक्शन कमिशनर इनकी चैन और नियुक्ती इस बिल के माध्यम से पूरी तरीके से सरकार के हातों में आ जाएगी और वे जिसको चाहें चाहे वो पार्टी का शक्स हो, येस मैन हो, पार्टी मैन हो जिस मर्जी को चाहें वे चुनाव आयोग बना सकते हैं चुनाव आयोग की हमारे देश के चुनावों में बड़ी महत्वपून भूमिका है किसका वोट बनेगा इसका वोट कटेगा इस चुनाव आयोग तेह करता है किस तारीक पर चुनाव होगा कितने चरंड में चुनाव होगा इस देश के फेर अंपर débूल कि यह विया मचिन कहां खाल wicked jsem उसका नियंतरन उसका free and fair elections from India ये bill तीन व्यक्तिया संस्था का अपमान है पहला अपमान है सुप्रीम कोट क्यों क्योंकि सुप्रीम कोट ने इसी साल मार्च 2 को 2 मार्च 2023 को पांच जजों की सम्विधानिक पीट ने सरसमती से एक फैसला दिया और वो फैसला ये था कि सरकारी हस्तक्षिप सरकार का कोई भी दखल चुनावायों की नियुक्ति में नहीं होना चाहिए ये खतम करने के लिए हम एक समिती का गठन करते हैं उस समिती के गठन से मुख्य नहीदीश को हटा कर एक क्याबिनेट मंतरी को डाल कर उसका संतलोन बिगानने का काम और चुना सुप्रीम कोट के फैसले को पलटने का काम इस सरकार ने किया तांकि एक एक ऐसी विवस्था बन जाए जिसमें जो शक्स ये चाहें वही चीफ एलेक्शन कमिशनर बनेगा ये इंसल्ट सुप्रीम कोट की इसलिए है क्योंकि इसी साल के दिये गए सम्विधानिस अफ इंडिया का है सुप्रीम कोट का फैसला कहता है कि चैन समिती के तीन सदस्य होंगे माननिये प्रधान मंत्री जी, माननिये नेता प्रतिपक्ष यानि की लीडर ऑफ ऑपोजिशन और थर्ड चीफ जस्टिस अफ इंडिया इन तीन मेंबरी समिती में से इस बिल के माध्यम से सरकार ने चीफ जस्टिस अफ इंडिया को हटा दिया और एक क्याबिनिट मंत्री को उनकी जगा बिठा दिया Chief Justice of India से इतना परहिज कि साफ तोर पे उन्हें इस समीति से हटाने के लिए इस बिलकुल आया गया मैं सरकार को याद कराना चाहूंगा कि समय समय पर Electoral Reforms के लिए इस देश में कमीटियां बनी और अधिकाज कमीटियों ने ये फैसला दिया, ये रिपोर्ट दी, ये सजेशन दिया कि समीति के भीतर Chief Justice of India यानि कि इस देश की न्याय मूर्ति को जरूर होना चाहिए चाहे वो तारकुंडे कमीटी हो, दिनेश गोस्वामी कमीटी हो, वोरा कमीटी हो, इंदरजीत गुपता कमीटी हो, जीवन रेड़ी कमीटी हो या फिर इसी सरकार की Law Commission की रिपोर्ट हो तीसरी इंसल्ट इस बिल के माध्यम से भाजपा सरकार एक ऐसे शक्स की कर रही है, जो व्यक्ति भाजपा का संस्थापक थे, जो व्यक्ति आज भी भाजपा के मार दर्शक हैं, जो व्यक्ति भाजपा के भीशम पितामा के नाम से जाने जाते हैं, वो व्यक्ति जो भारत जर्म्रादेश के पूर्व प्रधानमंत्री रहे सैकंड जून заरज यून रज्सभा के पटल पे इस लेटर को रखूंगा 2 जून बारा को माननिया लाल कृश्न अडवानी जी ने उस समय के प्रधानमंत्री डॉक्τοर मनमोन सिंग को पट्र लिकर कहा कि चुनाव योग की जो भूमे का है चुनावों में बड़ी महत्पपून है उसकी नियुकती पर एक बहुत बड़ा संदेग प्रशंचिन लगा हुआ है और उसकी नियुकती सरकार के हाथ में नहीं होनी चाहिए और वो लिखते हैं और वो कहते हैं कि समीति पाँच सदस्यों की हो जो CEC की चैन करे उनकी नियुकती करे जिसमें प्रधान मंत्री हो जिसमें लीडर अफ उपोजिशन लोगसबा हो जिसमें लीडर अफ उपोजिशन राजी सबा हो जिसमें चीफ जस्टिस अफ इंडिया हो और कानून मंत्री हो यानि कि दो सदस से सरकार के दो सदस से उपोजिशन के और एक निया पालिका के ये समीति बड़ी अच्छी है यानि कि अड़वानी जी भी चीफ एलेक्शन कमिशनर की स्वतंतरता के लिए चुनावायों की स्वतंतरता के लिए लड़ते रहे लेकिन इन लोगों ने अड़वानी जी को भी उनके हक की उनके अधिकार की बात नहीं दी आज में सदन में दूसरी बार लाल कृष्ण अडवानी जी के हक की उनके अधिकार की बात मांगने के लिए खड़ा हूँ पहला जब उन्होंने दिल्ली सेवा बिल पर कहा था दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जाए और आज जब उन्होंने कहा कि चीफ से इल्लीगल है ग्यार कानून ही और वो इसलिए है क्योंकि यू केनोट रिवर्स सप्रीम कोट जज्जमन्ट विदाउट चेंजिंग दे वेरी बेसिस ओव विडिया नहीं कि अगर आपको सुप्रीम कोट के फैसले को पलटना है तो सुप्रीम कोट जिस फैसले को देते हो कोई जिस आधार को रेफर करता है आपको इस आधार को बदलना पड़ेगा आप सीधा फैसला नहीं पलट सकते लेकिन इन लोगों ने सुप्रीम कोट के फैसले की मूल बूत भावना को इस बिल के माध्यम से चोट पहुचाने की कोशिश करी है और निश्पक्षता को चु про constitution है clear election basic structure of the constitution है निश्पक्ष चुनावर डेमोक्रसी अगर बाइस्चेल्चन कमिशन होगा तो चुनाव भी चुनावायोग का पूरा नियंतरन दे देता है Why is the selection committee biased in the favor of the government Supreme Court ने कहा तीन memory समिती होगी जो तै करेगी कि चुनावायोग में कौन-कौन बैठेगा प्रधान मंतरी, leader of opposition और Chief Justice of India इसमें से Chief Justice of India को निकाल बाहर करकर एक cabinet minister को इसमें डाल कर पूरा नियंतरन selection committee का इन लोगों ने बिगार दिया जिसके चलते आज इस समिती में सरकार के पास दो vote है 2 is to 1 से सारे फैसले majority से सरकार ले सकती है इसमें सर्व समती से फैसला नहीं लेना, unanimity से फैसला नहीं लेना, सरकार चाहे तो 2 is to 1 से कोई भी फैसला ले सकती यानि कि सारा नियंतरन कौन मुख्य चुनावा युक्त होंगे कौन चुनावा आयुक्त होंगे यह सरकार के हाथ में आ जाता है और यह एक ऐसी विवस्था बनाता है कि एक party man, एक yes man चुनावा युक्त बन सकता है वो दिन भी दूर नहीं कि चाहे भाजपा अगर कल तो संबित पातरा को Chief Election Commissioner बना सकती है madam और 2 is to 1 के रेशियो से संबित पातरा देश की Chief Election Commissioner बन सकते हैं आप सोचिए कि यह कितना खतरनाक होगा अगर वो Chief Election Commissioner बन गए मैं आगे चलता हूँ पहरा 9 पहरा 9 पहरा 9 इस Supreme Court Judgment का केता है The Executive alone being involved in the appointment ensures that the Commission becomes and remains a partisan body and the branch of the Executive The independence of the Commission is intimately interlinked with the process of appointment यानि कि Supreme Court केता है कि चैन का जो पूरा प्रोसेस है वो पूरी तरीके से वो पूरी तरीके से elections कैसे होंगे? free होंगे कि fair होंगे, वो तैक करता है. मैं आगे चलता हूँ 14 मिनिट है, मैं भी तो 6 मिनिट बाकी है. Supreme Court आगे अपने पहरा 186 में हाइलाइट करते हो यह कहता है, a person who is weak-need before the powers that be cannot be appointed as the election commissioner. A person who is in a state of obligation or feels indebted to the person who has appointed him fails the nation and can have no place in the conduct of elections forming the very foundation of our democracy. An independent person cannot be biased. It is important that the appointment must be overshadowed even by a perception that a yes man will decide the fate of the democracy and all its promises. यानि कि केवल निश्पक्ष चायन ही होना जरूरी नहीं है. निश्पक्ष चायन जनता को नजर आना भी जरूरी है. It must not only be done, it must be seen to be done. यह Supreme Court बात कहता है. मैं आगे चलता हूँ. तीसरा कारण की क्यों हम इस बिल को अपोस्ट कर रहे हैं? वो है कि यह जो प्रपोस्ट सेलेक्शन कमिटी है, इसमें कोई checks and balances नहीं है. चेक्स नहीं हैं क्योंकि सारे फैसले तो सरकार के पक्ष में होंगे. दो मंतरी सरकार के उसमें बैठे हैं. L.O.P. को मातर फॉर्मालिटी के लिए इसमें बिठाया गया है. तो एक प्रकार का fixed match इसमें नजर आता. अब आप ही सोचिए. तीन memory समीती है, जिसमें माननी ये प्रदान मंतरी जी हैं. मान लेते हैं हमारे सदन के leader of opposition मलिका अर्जुन खड़गे जी उसके सदसे हैं. और third member अर्जुन मेगवाल जी कानून मंतरियां बैठे हैं. अब इनकी बैठक चल रही है. इसमें माननी ये प्रदान मंतरी जी कहते हैं कि मैं रमेश नाम के शक्स को Chief Election Commissioner बनाना चाहता हूँ. खड़गे साब कहते हैं कि मैं रमेश को नहीं, सुरेश को Chief Election Commissioner बनाना चाहता हूँ. क्या अरजुन मेगवाल जी जो इसी सरकार के कानून मंतरी हैं, वो प्रदान मंतरी जी को एक कह सकते हैं कि नहीं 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 प्रदान मंतरी जी रमेश ठीक नहीं है, खड़गे साब ने जिसको नॉमिनेट किया है, सुरेश मैं भी उसी के हक में वोट देता हूँ, उसका चा जावराच सुना था जिसकी लाठी उसकी भेंस, तो ये पूरी तरीके से इस बिल में सिध होता है कि लाठी भी इनकी, तो फेर इस कानून के माध्यम से भेंस भी इनकी, मैं आपको एक और उधारन के माध्यम से समझाता हूँ, मान लीजे भारत और उस्टेलिया का मैच हो रहा है, उस क्रिकेट मैच में अंपायर कौन होगा, वो एक तीन मेंबर की समिती तैक करेगी, जो मैच कराएगी, वो तीन मेंबर की समिती में एक उस्टेलिया के कैप्टेन पैट कमिंग्स होंगे, दूसरे उस्टेलिया के प्रसित प्लेयर डेविड वारनर होंगे और थर्ड भारत के कप्तान रोह चर्मा होंगे अब ये तीन मेंबरी समिती अगर किसी अंपायर को चुनेगी तो वो अंपायर तो हमेशा ही उस्ट्रेलिया के साथ होगा क्योंकि दो एकी भाउमत उस्ट्रेलिया के साथ है तो क्या निश्पक्ष मैच हो सकता है? ये हमारा constitutional imperative है कि देश में चुनाव आयोग निश्पक्ष हो तांकि चुनाव निश्पक्ष हो अगर चुनाव आयोग निश्पक्ष नहीं होगा तो चुनाव निश्पक्ष नहीं होंगे और लोगों की आस्था इस लोकतंतर से डगमगा जाएगी मैं सरकार को कहना चाता हूँ अगर सरकार सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को फलटना चाती है अगर सरकार चीफ जस्टिस ओफ इंडिया को इस समीति से हटाने के लिए इतनी बेकरार है तो मैं आज सुझाव लायाँ कानून मंत्री जी तीन सुझाव मेरे हैं इन में से अगर कोई सुझाव स्विकार कर लें तो मुझे लगता है सारा हाउस एक आवाज में आपके इस बिल का समर्थन करेगा पहला सुझाव यह है यह तीन आप्शन आया है आपके लिए पहला आप्शन यह है कि चुनाव आयों का गठन कौन चीफ इलेक्शन कमिशनर होगा और कौन कमिशनर होंगे इसका गठन दो मेंबरी समयती करें जिसमें दो लोग हूँ प्रधान मंतरी और लीडर ऑफ उपोजिशन यह विपक्ष के नेता यह दो मेंबर्स सर्व समती से फैसला ले यूनाइनमिटी से तुकि दो लोगों में मिजॉरिटी तो हो नहीं सकती तो दो लो फाउंडिंग फादर आपके पितामा भीष मिलाल कृष्ण अडवानी जी का फॉर्मूला ले लीजे पांच मेंबरी समीती प्रधान मंतरी कानून मंतरी लीडर ऑफ उपोजिशन इन लोग सभा और राज्य सभा और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यह पांच मेंबरी समीती करें वो नाम सदन के भीतर लाए जाएं और दो तिहाई भाउमत लोग सभा और राज्य सभा से नाम पास हो जाए वो आत्मी चीफ एलेक्शन कमिशनर बन जाएं मैं सगरात्मक बहस कर रहा हूं मैं ऑप्शन लाया हूं यह तीन ना इंत तीन आप्शन में से कोई भी ऑप् की इस बिल के माद्यम से भाजपा डिमोक्रिसी को हाईजैक करना चाहती है और आए उन बहाफ अप अब आदमी पार्टी अपोस दिस बिल वहमेंटली अपोस दिस बिल बिल इस बिल इंशोर अट इंडिया विच इस तोड़े नोन अस दिल को वापिस लीजे लोगों को वा देश के लोगतंतर में बहुत आस्था है उस आस्था से खिलवार करने का काम मत कीजे बहुत बहुत शुक्रिया जैहिंद जै भारत